हालो जी, सच शेकार असी ते सुनने आँ और समझ दे हैं कि यो की समझा रहे ने अगर तुस्य साथे चानल लो उन तक सब्सक्राइब भी की तर ते पहले जाके सब्सक्राइब कर लो जी हज़रती स्यतना उमर रदियालाह टाला अन्हो जलील उलुकदर हस्ती हैं जिने हुजूर अलाह से मांग के लिया सारे सहाबी रसूल करीम स्लिल्लाह लाह लिए वालिह स्लिम के मुरीद हैं लेकर जनाब अमर मेरे हुजूर की मुराद है उन्तालीस लोग जब इसलाम ला चुके उन्तालीस में शख्स हजूरत अमीर हम्जा रदियालाह टालाह अन्हो थे और उनका एमान लाना मुसल्मानों के लिए बहुत बड़ी धारत बहुत बड़े होसले का सबब बुर्जरिया बना तो मेरे हुजूर ने हाथ उठा लिये का एए अल्ला एक शेर दिया है अमीर हम्जा एक शेर और अता करने है अब तेरी मर्जी अमर बिन खताब दे दे या अमर बिन हश्याम दे दे हुजूर दौाएं मांग रहे हैं और ये हाथ में तलवार लिये गैज़ और गजब से भरे हुए घर से निकलते हैं कि बानी इसलाम का चराग ही भुजा देना है गास्ते में एक साहिब मिले और कहा कि अमर तैवर कोई अच्छे नहीं लगते खेर तो है किदर जा रहे हो कहा चराग इसलाम बुजाने जा रहा हूँ ये रोस का मसला खत्म होने लगा है मेरे हाथों मुसकरा के बोले घर की खबर तलो मेरे घर को क्या हुआ कहा तुमारी बेहन फातिमा भी नौकर बन गई है रसूल अल्लाव सल्ब्लाव के घुसे से भरे हुए अपनी बेहन के घर कर रुख करते हैं अंदर से कुरान पढ़ने की आवाज आ रही है घुसा और भढ़ जाता है दर्वाजे को जोर जोर से कट-कटाते हैं अहले खाना समझ गए माजरा क्या है गरचदार आवाज है जनाब अमर की दर्वाजा कोलो जल्दी से मुल्म को चुपा दिया और बेहन आगे बढ़के दर्वाजा कोला कहा तुम साभी हो गए हो दीन चोड़ दिया तुमने बतों की वफा तरक कर दिया और बेताहशा मारना शुरू किया बेहन का सर फट जाता है खून बेहने लगता है और ये मारते चले जाते हैं फात्मा बिन ते खताब बोली उमर तुम खताब के वेटे हो सुनो मैं भी खताब की वेटी जो जल्म जो जिबर करना है करो मैं मुहम्मद अरभी का दामन नहीं चोड़ूंगी सोचने पे मजबूर हो जाते हैं वो कौन सी ताकत है जिसने बिजलियां भर दी इसके अंदर कहा जो तुम पढ़ रहे थे मुझे भी सुना सकते हो कहा तुम्हें घुसल करना होगा उमर अपने बदन को दो रहे है मेरा गब दिल दो रहा है इतने में मुळ्म भी कुरान लेकर आ जाते है और कुरान के तिलावत होने लगती है ताहा मा अन्जलना अलईकल कुरान लितश्का है चोड़मी रात के महबूब चान हमने कुरान इसलिए नाजल तो नहीं किया था कि तुम मुशक्कत में पढ़ जाओ बेताब हो गए कहा उमर की उमर बरबाद हो गए मुझे ले चलो हुजूर की चौकट पे तलवार हमाइल की है बेहनोई साथ है और हुजूर की बारगा में हाजर हो रहे है दरवाजे के सुराखों से देखा तो सहाबा तश्वीश का इजहार करने लगे कि उमर आ रहा है तलवार हमाइल की है इरादे अच्छे नहीं लगते जनाब अमीर हम्जा ने कहा दरवाजा खोल दो अच्छी नियत से आया तो इस्तिक्बाल करेंगे नियत अच्छी नहीं है तो उसकी तलवार से उसकी गर्दन काट देंगे हुजूर के सामने जाके बैटके गले में कपड़ा डा था हुजूर ने पकड़ के कहा अमर अभी वक्त नहीं आया कि तुम इस्लाम ले आओ यही वक्त था उमर के इसलाम लाने का लबो पे कल्यमा जारी हो गया अल्लाह अक्बर की सदा इस जोर से गुँजी के मक्के की गलीयां गुँजने लगी इसलाम लाने के बाद हुजूर से पूँछتे हैं हुजूर क्या हम हक पर नहीं है फरमाए हम हक पर अल्ला का रीन सच्चा नहीं है कहा अल्ला का रीन सच्चा है आप अल्ला के सच्चे नभी नहीं है फरमाए मैं अल्ला का सच्चा नभी हूँ तो कहा फिर हम छुप के अबादत क्यों करें अब मुस्लमानों की दो सफें बनती हैं एक सफ की कयादत अमीर हम्जा करते हैं दूसरी सफ के आगे आगे अमर बिन खताब चलते हैं और हुजूर्थ दरमयान में हैं और ये मलकूती काफला सेहने हरम में आके इलानियां अबादत करता है अब्धिल्ला अबन मसैूध रदियल्ली ताला नहों फरमाते हैं अमर का इसलाम लाना इसलाम के लिए लिए इज्शत का सबब बना असलाम के विकार की अलामत बन गढा एक एक के दरوازे पे जाके दरवाजाजा खट खटा के कहते हैं वो तो और खबर सुनने के लिए बेचैन थे कि ये वानी इसलाम की जिन्दगी का चराख बुझाने गया था कोई खबर लाया होगा वो गयते हैं आओ अमर किदर आये हो का तुम्हे बताने आया हो कमजोरों से पंजा आजमाई करते रहे हो आओ मेरे से बात करो मैं मुहम्मद अरभी का नौकर बन गया हूँ मेरे हुजूर ने फरमाए जब अच्छे लोगों का खिर करो तो मेरे उमर का खिर भी किया करो मेरे उमर की जुबान पर हक बोलता है सच बोलता है इनन श्चैतान ये फिर्गो मिन जिल अमर अमर के साए को देख के शैतान भागता है अल्लाह अक्बर इसलाम लाए तो जिन्दगी की एक सांस इसलाम के लिए वक्फ कर दे हुजूर का पहरा दिया हुजूर की नामूस का पहरा दिया हुजूर की शरीयत का पहरा लिया इसलामी फतुहात पहली तो पहलती ही चली गए कभी मिसर फता हो रहा है कभी एरान फता हो रहा है आर्मीनिया तक मुसल्मानों की अफवाज पहुँचती है 22 लाग मुर्बा मील पर हद्रति उम्र अधिया लाग ताला नहों की सिर्टनत फैल जाती है अदल उ इनसाफ का दोर दोरा होता है जमाने ने देखा कि गएर मुसलिम भी अदालत में खड़ा है तो उसे खोफ नहीं होता था कि मेरे से नाइनसाफी होगी इसलिए कि हुकूमत उमर की चल रही है वो भी और पैनको लोही सुन के कि अनना विश्वास आगया उननु ते वननने वेखो कभूले इसलाम कर लिया ते बड़ा इमोशनल एवाक्या जो नहीं सुनाया है कि उमर ने किस तरा किस तरा उनने इसलतने फैली किस तरा उननने इसलाम दापचार कीता है उनने वोगी दस्या ते बहुत इपमोशनल है बयान सी आए होग तो अनु सबनु आए बयान बहुत अच्छा लगया होएगा अगर तो अनु आप पसंद आया है साड़ा रियक्शन अच्छा लगया है ते साड़ी वीडियो नो लाइक करो साड़ी चैनल वी सब्सक्राइब करो जी सच्छीर का